क्या सीमा हैदर जुट बोल नहीं है क्या ATS की अब तक की हुई पूस्ताच में सीमा ने ATS की टीम को बर्गलाने की कोशिश की है जहां इनी सवालों का जवाब तराशने के लिए ATS की टीमे जल्द ही लाई डिटेक्टर टेस्ट और पॉलिग्राफ टेस्ट की ओर रूख कर सकती है इस वक्त हम सीमा हैदर के ठीक घर के बाहर है जहां पर आज दूसरा दिन सीमा हैदर को लेकर ATS की टीमें यहां से रवाना हो चुकी है आज सुबह तक्रीबन साड़े आठ बजें सीमा हैदर को पूस्ताच के लिए ATS की टीमें यहां से लेकर गई है उनके साथ उसके दो बच्यों को भी ले कर गई है हलाब कि बच्चे छोटे हैं कोकी माँगे बगएर नहीं रहे सकते हैं उसके साथ ही सचिन नामका यूबक जिसके घर में सीमा है यदार नहीं तरह रह रही थी वो एक रात एक दिन पहले ही यानि सुमार की शाम को जब उससे पूस्ताच की गई थी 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 उसे ATS ने अपने पास ही रोका हुआ है उससे लगातार पूस्ताच जारी है वहीं सचिन के पिता नेतरपाल को भी ATS की टीमें लेकर गई है ATS की टीमें आप उस एंगल की तरफ जार्च कर रही है जिस पर अब तक परदा साफ नहीं हुआ था और यहीं वज़े है कि आज सीमा हैदर के घर के बाहर जो रोजारा भीड होती थी वो भीड नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि सीमा हैदर कई सवालों का जवाब उस तरीके से नहीं दे रही है जो यहाँ पर ATS की टीमें उससे पूछना चाहती है सीमा हैदर किस एजन्ट के मारपत नेपाल होते हुए भारत में दाखिल हुई थी उसने अब तक उसका खुलासा नहीं किया है उसने वो सब कुछ पुलिस एजन्सियों को अब तक बताया है जो सीमा हैदर चाहती थी उसके अलावा उसने कोई भी ऐसी चीज नहीं बताई जिसे एजन्सियां जानना चाहती है किस एजन्ट ने उसे नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल करवाया था और कौन लोग तो क्या वो एजन्ट पाकिस्तानी था और पाकिस्तान में उसने किस तरह से पासपोर्ट की तयारे की थी ये सारी जान करें हपा जुटाई जा रही है आप तस्वीरों में देखिंगे सीमा हैदर का ये घर है और इस घर में इस वक्त संदाडा पसरा हुआ है सिर्फ सचिन मीना का ही भाई यहां पर है और उसके अलावा यहां पर इस वक्त कोई नहीं है लेकिन जो तस्वीरे हैं वो काफी बोली को कि लाके के लोगों ने सीमा हैदर का बखू भी स्वागत किया था उसे यहां पर अपनी बखू बनाया था किसी ने अपनी भावी बनाया था लेकिन यहां पर अब सीमा हैदर पर सवाल खड़े हो रहे हैं कोकि ATS की टीवे हमेशा उन मामलों में जाच पड़ताल करती है जो देश की सुरक्षा से जुड़े होते हैं और इसी वज़े से यूपी ATS अब इस पूरे मामले में जाच कर रहे हैं तप्तिश कर रहे हैं कि आखिर ये वाकई में पाकिस्तान से सर्फ प्यार के खातिर आई है या फिर इसके पीछे की कोई और मंचा है और इसी वज़े से ATS की टीवे आज सुबा लगातार दूसरी बार पूस्टाज करने के लिए उन्हें ATS अब तर के लिए लेकर गई है और आप देखेंगे ये ह पता नहीं सचिन रात को घर आया था पता नहीं ये लेकर गई है सीमा एदर को भी भाया मुझे पता नहीं है कुछ भी देखें सचिन के भाई हो आब हम जानते हैं आप थोसाद कॉंफेंड में बताई कि कि किने बज़े पुलिस आई थी पुलिस कब कि सुबे तो रात पी को रात भी रहा अच्छा तो आप से भी पुस्ताश कर रहें किसिति वनें इप्से नहीं करêं क्या कहा रहे हैं कुस्च मागयी सीमा मीकितने वज़े आयAt को यदि सुने फिर लेके चलें फिर लेकर भाई वहां कि वहरी भाई हमके लेकिन ये सचिन के भाई है को कि घर में इस वक्त यही शक्त जो है वो अकेला है लेकिन कुछ भी बताने के लिए इहां पर पुलिस की पीमों ने मना किया है और इसी वैसे सचिन के भाई जो है अपने घर से नहाद होकर निगले हैं क्या ये पुलिस की तरफ जाएंगे ये कह सब्सक्राइब और ये बताया था सिमा ने की क्या क्या पूच्छाच हुई थी ना कुछ भी नहीं है ये सचिन के भाई है जिन्हों ने नियूज एटिन इंडिया पर बात्षीट करके बताया था आप लोग यहाँ पर है ये सभी लोग है ये बताईए सिमा भावी को देखने के लिए आप आते थे आप बताएंगे आप लोग तो वैलकम कर रहे थे नहीं मेरे को नहीं मिली नहीं मिली क्या पताएगए आपको मेरे कुछ पताई नहीं मैं बताऊंगा तो आप लोग तो यहीं पर घर के पास ही खड़े हो कुछ तो बताईए कुछ जानगरी देखे सीमा हैदर को सुभा लेकर गई थी पुलिस की टीमे और इसी वज़े से उसके बाद आप यहां पर कोई नहीं है हर को यह सोच रहा है कि आखिस सीमा हैदर कहां चलेगी कहां गई सीमा हैदर यह सबसे बड़ा सवाल है लेकिन यहां पर माना जा रहा है कहा जा रहा है कि अभी भी कई तरह के सवाल यहां पर पैदा हो रहे है कि सीमा हैदर जब पाकिस्तान से यहां पर आई थी यह जवान जो है ज़्यादा कुछ नहीं मैं आपसे ज़्यादा कुछ नहीं पूछ आप दहर आते हैं और हम रोजाना आपसे यह पूछते हैं कि छा परिशान होता है आज हम आकरी बार यह फूचनों चाहरा है आप से कि अथा जिनरा आपको को पिताजी को ने कर अउसल्ट इसफि को आपको फलिसुत नहीं हूं राद बर पुलिस आपके घर थी ये बाहर थी घर के अंदर बैठी थी क्या कह रहे थे हो कि हम लोगों छोड़के नहीं जाएंगे पतना कि तो भी मुझे जानकारी नाम हो बच्चे भी लेकर गई है भी ना बच्चे लग गई है दो बच्चे भी लेकर गई है देखे यहां हम इसले सवाल पूचन चाहता है को कि घर के वो सदस्द्ष्ध जाना आजब जरूरी कि को पुलिस यहां करी आशiron की जार्ट करिये जो सामने भीड़ है इसको आप देख सकते हैं तस्वीरों में क्यों कि यह वो लोग हैं जो आते हैं लेकिन दो दिन पहले तक सभी लोग सीमा भावी सीमा हमारे घर की भ nervous कहने वाले लोग अब यहां पर आप लोग आये हैसे हります देखनें हैं के लिए आपकर यहाद नहीं कि अब नहीं कि लिएकर के यहां को लग लग लाई है यहीज है जो चार दिन पहले तक यहां पर वैलकम के लिए खड़े थे लेकिन आब जिस तरह से ATS की टीमे यहाँ पर लगातार जाज कर रही है एक बड़ा सवाल पैदा हो रहा है कि आखिर ATS के पास लगातार पूस्ताज करने का सिलसला शिरू हो चुका है तो कहीने कही सवाल सब के जेहन में इस वक्त है और ये सवाल उठने लाजमी है क्योंकि सीमा पाकिस्तान से आई है यानि सीमा लांकर यहां पर आई है और उसके पीछे की वज़े क्या है क्या है क्या वाकिए में आईसाई का कोई बड़ा प्लैन है या फिर वाकिए में सीमा सिर्फ सचिन के प्यार के खातिर भारत मा आई है ये सारे सवाल इन जवाबों को तलाशने के लिए एटियस की तीमे जाज कर रही है और जब तक एटियस की जाज पूरी नहीं हो सकती तब तक ये कहा रही जा सकता कि सीमा को यहां पर बेदा करार दिया जाए